हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या किया था, फिर से चलेंगे हम हमारे W3Schools के ऊपर और चेक करते हैं आगे। SQL, SQL के अंदर हम कर रहे थे MySQL Functions और उसमें से सबसे पहला जो टाइप है string functions का। चलते हुए हमने कहाँ तक कर लिया था, लोअर फंक्शन तक हम कर चुके थे। आज हमें करना है LPAD। ये कैसा फंक्शन है एक बार देखते हैं इसको। MySQL LPAD function, LPAD, ठीक है, LPAD function क्या है ये? ये भी एक string functions है। क्या है इसका यूसेज, क्या डेफिनेशन बोलती है, एक बार देखते हैं। The LPAD function left pads a string with another string to a certain length. ये करेगा क्या? मींस जो भी लेफ्ट में क्या करेगा, उठा के स्ट्रिंग लगा देगा अगर कोई स्ट्रिंग ऑलरेडी है, मतलब स्ट्रिंग पैड करनी है और कहाँ लगाएगा, लेफ्ट साइड में, ठीक है। सिंटेक्स देखते हैं, आपको और भी अच्छे से क्लियर होगा। Syntax LPAD parenthesis start string one length और LPAD स्ट्रिंग, जो स्ट्रिंग हमें पैड करनी है इस स्ट्रिंग के लेफ्ट साइड में, उसको क्या बोल रहा है, LPAD स्ट्रिंग, ठीक है। Nothing but this is a parameter. ये एक सिंटेक्स है और सिंटेक्स इसी तरीके से लिखा जाता है। कोमा कोमा करके हम चीजें लगा देंगे तो वो ऑटोमेटिकली अज्यूम कर लेगा कि इस यहाँ पे जो पहले दिया है वो एक स्ट्रिंग पैरामीटर है, जो दूसरा पैरामीटर यहाँ पे जो भी हम इनपुट करेंगे वो दूसरा अज्यूम करता है कि वो लेंथ पैरामीटर है, और तीसरा वो लेफ्ट पैडेड स्ट्रिंग है जो हमें लेफ्ट में पैड करनी है स्ट्रिंग, ठीक है। ये है इसका सिंटेक्स। अब देखते हैं पैरामीटर्स वैल्यूज कैसे है। सबसे पहले जो इस LPAD function में सबसे पहला पैरामीटर है वो है स्ट्रिंग। डिस्क्रिप्शन देखो क्या बोलता है, रिक्वायर्ड, हमें डालनी ही डालनी है यहाँ पे। ये ओरिजिनल स्ट्रिंग रहेगी यहाँ पे। ये क्या है, ओरिजिनल स्ट्रिंग। स्ट्रिंग दूसरा पैरामीटर देखो, लेंथ, मींस जब भी हम पूरा इसका ये फंक्शन चला देंगे तो लास्ट में हमारी स्ट्रिंग की लेंथ क्या बचनी चाहिए, ठीक है। मींस ये उठा के यहाँ पैड कर दी और ये लेफ्ट पैडेड प्लस हमारी जो ओरिजिनल स्ट्रिंग है प्लस टोटल लेंथ के बाद हमें रिजल्ट क्या होना चाहिए, डिस्प्ले होना चाहिए। समझ में आएगा? Required the length of the string after it has been left padded. Left pad करने के बाद ही हमें पूरी लेंथ मिलनी चाहिए, ठीक है। जो तीसरा पैरामीटर है वो क्या बोलता है कि जो स्ट्रिंग हमें क्या करनी है लेफ्ट के अंदर, यार ये भी क्या है, रिक्वायर्ड है। जो भी स्ट्रिंग लेफ्ट के साइड हमें क्या करनी है, पैड करनी है, उसको क्या बोल रहा है, लेफ्ट स्ट्रिंग, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, आपको और अच्छे से क्लियर होगा। चलो।
अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, लेफ्ट पैड द स्ट्रिंग, हमें लेफ्ट में पैड कर दो ए बी सी, ये स्ट्रिंग पैड कर दो और बाद में हमें ऐसी स्ट्रिंग दे दो जिसकी लेंथ कितनी हो, ट्वेंटी। ये बोलता है कैसे, एग्जाम्पल देखेंगे अच्छे से क्लियर होगा। ये हमारा जो पहला पैरामीटर है क्या है वो ओरिजिनल स्ट्रिंग, ये दूसरा पैरामीटर है लेंथ, और ये तीसरा पैरामीटर है जो हमें उठा के यहाँ इसके लेफ्ट की तरफ पैड करनी है, ठीक है। तो ये फंक्शन आपको एग्जीक्यूट करके देखते हैं, आपको पता चल जाएगा क्या आएगा, ठीक है। देखो ए बी सी, देखो ए बी सी फिर ए बी सी, जब तक करते रहो जब तक हमारे पास लेफ्ट में इतनी जगह हो, और कुल मिला के इसकी लेंथ क्या है ट्वेंटी। मैं आपको दिखाता हूँ, कैरेक्टर काउंट करके दिखाता हूँ मैं इसको, ठीक है। मैंने शायद कितने हैं देखो ट्वेंटी, कितने कैरेक्टर है ट्वेंटी कैरेक्टर है, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी कर सकते हो आप। अब देखो मैं अपना नाम डालता हूँ, चेंज करता हूँ, और मेरे लेफ्ट साइड में और यहाँ पे करते हैं हम फिफ्टीन, लेंथ फिफ्टीन बना दो हमारे स्ट्रिंग की, और उसके आगे कुछ इस तरीके का सिंबल लगा दो, ठीक है। अब इनमें से डिफरेंस देखना आप, दोनों चीज दिखाऊंगा मैं, पहले आप इसको ये दे, देख लो, ठीक है। तो ये हमारी क्या थी, एक्चुअल स्ट्रिंग, एक्चुअल स्ट्रिंग थी, और उसके बाद जितने भी है ये टोटल काउंट कितनी होनी चाहिए, ये पंद्रह होना चाहिए, कि मीन्स लेंथ उसकी कितनी है पंद्रह, कितने आ गए कैरेक्टर, पंद्रह कैरेक्टर, ठीक है। तो यही एल पैड का था। आगे देखते हैं और क्या बोलता है ये चीज। नेक्स्ट बोलता है कि जो इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा है, एक बार ये एग्जाम्पल और देखते हैं हम। अब ये कह रहा है कि लेफ्ट पैड करके एक हमें कॉलम बनाना है। ये डेटाबेस MySQL का डेटाबेस W3Schools ने बनाया हुआ है। कस्टमर जो टेबल है उससे हमें उठाना है कस्टमर नेम, और उसकी पूरी की पूरी लेंथ बना दो तीस, और स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में ए बी सी कर दो या कुछ और कर दो। चलो हमने ये ऐड करवा दिया, ठीक है। ये ऐड हो जाएगा स्टार्टिंग में, मीन्स मैं आपको उस, इसी टाइप का करके दिखाता हूँ, LPAD, ठीक है। LPAD ऐड कर दो स्टार्टिंग में कस्टमर नेम, ठीक है। चलो देखो LPAD यहाँ तक, फिर ये वापस स्टार्ट होता है LPAD, वापस दोबारा से दोबारा करते रहो जब तक कि हमारी पूरी लेंथ का क्या ना हो जाए, लेंथ कितनी ना हो जाए तीस। आपको पता है कि एक कैरेक्टर, एक कैरेक्टर मीन्स एक बाइट ले रहा है, ठीक है, मेमोरी में एक बाइट ले रहा है, तो वही तो लेंथ है। लेंथ से हम काउंट करते थे, लेंथ फंक्शन हमने पढ़ा है, ठीक है। ये चीज आप देख सकते हो यहाँ पे। अब बात आती है, अब इसमें क्या है ट्विस्ट। अब देखो If the length of the original string is larger than the length of the parameter, means on this function removes the overfloating of the character. अब देखो यहाँ पे क्या होता है, चलो इसको कट कर देते हैं हम, यहाँ पे देखते हैं। अगर क्या हो कि जो हमें flow means length of original, क्या कह रहा है, if the length of original character is larger than the length of the parameter, means हमारा ये वाली लेंथ ज्यादा बड़ी हो इससे, मीन्स मान लो ये हमारी है लेंथ, मेरे नाम में है सात, मैं कर देता हूँ पाँच, और मैं चाह रहा हूँ कि लेफ्ट पैडेड हो जाए, तो अब क्या रिजल्ट आना चाहिए, एक्चुअल में क्या बनेगी, वो क्या कर रहा है, वो इसको ही काट के सिर्फ पाँच पाँच लिख रहा है और लेफ्ट पैडेड की जगह ही नहीं है। वो कह रहा है पहले ही पाँच के लिए बोला है मेरे को, लेफ्ट पैडेड की जगह ही नहीं है, तो वो क्या कर देगा, जो भी ओवरफ्लो है उनको सबको कट कर देगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है, मान लो अगर मैंने चाहिए पूरा दस कैरेक्टर्स, ठीक है, और मैं कुछ ऐसी स्ट्रिंग ले रहा हूँ जो क्या है, जो मेरे को पैड करनी है और वो भी एक्स्ट्रा है, ठीक है, ये स्ट्रिंग भी एक्स्ट्रा है, तो देखो उसका क्या रिजल्ट आता, ये उठा के पैड कर दिया और लास्ट में आखिरी तक, और ये हो रहा है क्योंकि सात उसमें थे और तीन ये, और इसका एक जो लास्ट वाला ए था ये क्या हो गया, ये कट गया। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि टोटल लेंथ दस होनी चाहिए और स्टार्टिंग में जितनी भी स्ट्रिंग है लेफ्ट पैडेड करनी है, जितनी हो सकती है वो पॉसिबल वो कर दो, और बाकी जो ओरिजिनल स्ट्रिंग है वो वापस एज it is लिख दो। टोटल लेंथ कितनी होनी चाहिए, दस होनी चाहिए, ठीक है, ये कितनी भी बड़ी हो सकते हो, देख लो। और स्टार्टिंग में जितनी जितनी मतलब देखो इसने यहाँ से यहाँ तक ही लिया है क्योंकि उसमें जगह है, क्योंकि सात मेरे हो गए और तीन इसके हो गए, तो टोटल दस की है, इसलिए ये ऐसा आया है, ठीक है। अगर मान लो कोई ऐसी स्ट्रिंग है, आ, देखो यहाँ पे हो सकता है कोई ऐसी स्ट्रिंग हो जो नल हो ना आए हो, ठीक है, तो उसमें क्या आएगा आंसर, उसमें नल आएगा। ये दिखा नहीं रहा है लेकिन मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ एक बार क्या है। अगर कोई ऐसी स्ट्रिंग हो जिसमें सॉरी पासवर्ड रॉन्ग एंटर कर दिया इसलिए बंद हो गया वो, ठीक है। और मैं क्या कह रहा हूँ आपको, कोई ऐसी स्ट्रिंग ओरिजिनल स्ट्रिंग ही क्या है, जीरो हो मतलब नल हो, तो नल का क्या आएगा रिजल्ट, नल ही आएगा। तो ये चीज़ तो आपको ध्यान रखनी है कि नल का नल ही आना है, तो नल ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है, तो सबका क्या आएगा, नल ही आएगा, ठीक है। तो ये क्या था, LPAD आप लोगों ने देख लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ नेक्स्ट वीडियो में एल ट्रिम करेंगे, ये आप लोगों को एक बार देख के आना। Thank you, जय हिंद।